वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो अभी चार बज गए हैं और देखें मौसम कैसा हो गया है और यह देखो हम बारिश हो रही है यह लाइफ देख सकते हैं आप बारिश होते हुए और खतरनाक मौसम होगया देखो काले काले बादल आ गया है है यह पूरा आसमान बादल už से घ्र गया है और बिजली भी कड़क रही है और खतरनाक बारिश होने की संभा ओना है देखो अभी अभी Unity ऐसा हो गया इतना चेंज आगिया मौसम में और देखें बाजेसर में तो भी बारी चोडोडे वाले साइड में तो यह शीर हो रही है और यह सैंसे नेपाल हिमालय भी दिखाए दी रहा है यह वाज्वर और रिया में बारी सोड़ी है और और यहां देखिए धूबी आ रिखी है और यह काली काले बादल जो होते हैं बारिश के बादल होते हैं अच्छ ने उठा दिये कपड़े उठा दिये को बहुत तेज बारिश आती है तो गाई जब बारिश होने लगी है और आज फिर शेह वारिश होगी है तो इस बार इंसम जबना बारिश का छोड़ने वाला है तो गया इन दर को तो मौसम खुल आए यहां पर खुल आ है लेकिन यहां को जो है ना बहुत ज्यादा वारिश हो रही है हवा के साथ वारीच आरी है भी देखे अभी शुबह के बजगे हैं शाड़े साथ और हम यहाँ पर आगए अभी दूप सेखने के लिए कर ले हां पर बारिश वी और ओले भी पड़े जिससे काफी ज्यादा ठंड हो चुकी है अबर बिंसर में और पहाड़ों में अलमुडा और त्राखन के सब पहाड़ों में कहीं बरब भी पड़ी है और जिससे काखते हैं टंप्रेचर में बहुत ज्यादा गिरावट आगी है तो अभी हम काई यहां पर दूप शुबह जल्दी आ जाती है तो अच्छी भी लगती है तो आप चालों में शुबह शुबह दूप सेखने की दिन भी आ हैं तो यह है अपर और क्लाइमेट जो है ना धीरे धीरे डाउन होते जा रहा तंप्रेचर बहुत कम होने लग गया है और यहां पर अब भी बहुत पड़ती है तो तो दिसम्बरम पड़ती है लेकिन ऐसी अगर मौसम रहा तो साइद पहली पड़ जाएगी तो यह है है तो यह है तो यह है तो यह है तो मौनिंग गुलोग मैं आपका हर्दिक स्वागत है गुड मौनिंग मैं कल तक मैं जीवन आपका स्वयोगी मैं आची ख़बर हम कल देते हैं तो गाईज अभी बहुत ठंड होगी इन सभी लोगों को और यहां पर दूप शेखने के लिए करतार में खड़े हो चुके दूप शेखने के लिए अच्छा दिखाए देता है तो अक्षर हम पर आते हैं शुबह देखने के लिए सबी लोग आते हैं यह देखो अपना पड़िया देखाए दे रहा है दो गाई पारकिंग्स और काफी यहां पर गाड़ियां खड़ी हैं फुल तो नहीं हैं लेकिन हैं गाड़ियां के रभी एक बंदर आया है यहां कहीं है वह दिखनी रहा है और सांग गड़ियां बंदर ने तो गाई जबी हम जा रहे हैं वाक पर के अभी शुबह का टाइम है जंगल वाक पर जा रहे हैं खाफी घने जंगलों के अंदर तो एक किलोमेटर वाक हमने कर लिया है भी आपर जंगल है ना काफी घना है पूरा रियाल जिसे भरावा है और ओक का यहां पर जंगल है करने में मज़ा तो आ रहा है लेकिन शांद में बहुत ठंड भी लग रही है क्योंकि अभी पहाड़ों में वारिश होने से टेंप्रेचर जो है कभी डाउन हो चुका है तो देखे गाई एक पेड़ तो इसका जो लुक है को इस पिकार से है देखुए इसा हो गया है बांज का पेड़ा ना जो अशली बांज होता है तो वही है देखे लिए इसमें दिया ही नश्रे से बनना रहा है जो है कि अनुने का रहा है जो लपनी को खाता है वह अलग के रहा है तो गाई जैबी वाक चल रहा है यहां पर शुबा के टाइम पर ठंडी ठंडी और साफ रहा है और रोट पर भी कोई नहीं है तो गूमने में अच्छा लगता है और स्वास्ते के लिए भी बहुत ही बढ़िया होता है और यहां से जो भी है वह कुछ प्रकार्च है अच्छा लगता है